अगर आप लोग visa के लिए अप्लाई करते हो तो दो चीज़ का ध्यान रखना हमेशा। जब भी आप hey guys welcome back to another video guys in this video I am going to share with you मेरा visa रिजेक्ट क्यों हो गया था, क्या रीज़न था एंड उसके बाद दूसरी बार मैंने क्या ऐसा किया जो फिर अप्रूव्ड हो गया। सारे चीज़ शेयर करूंगा इस वीडियो में, क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों के साथ ये हो रहा है कि या तो visa रिजेक्ट हो जा रहा है या होल्ड हो जा रहा है because of the some reason. तो आप लोग अगर visa की तैयारी करने जा रहे हो c1d visa, तो आप लोग ये गलती ना करो कि आपको होल्ड हो जाए या रिजेक्ट हो जाए। उससे पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि जिस दिन आपका बायोमेट्रिक होता है वो क्या प्रोसेस होता है और मैंने क्या मिस्टेक किया और मैंने कैसे फिर उसको इम्प्रूव किया बायोमेट्रिक के दिन, ऑन the spot क्या चेंज करना पड़ा मुझे, वो सारे जर्नी शेयर कर रहा हूँ। आज मेरा बायोमेट्रिक था visa interview का और ये फर्स्ट टाइम रिजेक्ट हो गया था अभी लास्ट टू थ्री मंथ एगो, और अभी सेकेंड अटैम्प्ट है मेरा visa interview को। तो डॉक्यूमेंट आज बेसिकली ज़रूरत होता है, एक आपका पासपोर्ट चाहिए होगा, ठीक है, दूसरा आपका जो डी एस वन सिक्सटी का कन्फर्मेशन पेज होता है ये ये चाहिए, और एक चाहिए आपका जो अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन पेज है, ये तीन। तो बेसिकली आज ये तीन चाहिए होती है डॉक्यूमेंट। आज होता क्या क्या है, आज जाओगे तो आपका बेसिकली फिंगरप्रिंट लेगा, लेफ़्ट और राइट हैंड का चार, इस लेफ़्ट का फिर चार राइट का, फिर थंब का लेगा, आपका फेस का एक पिक्चर खींचेगा, ठीक है, तो ये होगा। उसके अलावा ठीक है, ये आपके पासपोर्ट पे एक बार कोड लगाया जाएगा, ठीक है, जो आपका जो डी एस वन सिक्सटी में कंफर्मेशन होता है। अब मेरे साथ क्या एक इशू हो गया कि मेरे थोड़ा नेम में चेंज था, D S one sixty form जो भरा था मैंने उसमें सरनेम और गिवन नेम में थोड़ा डिफ्रेंशिएट था, मतलब मेरे सरनेम में गिवन नेम डाल दिया था, गिवन नेम में सरनेम, तो वो मुझे वहाँ जाके पता चला, तो उन्होंने बोला कि चेंज करने के लिए अभी, तो उसके लिए मैंने, मेरे पास तो फ़ोन से एक्सेस नहीं हो पा रहा था, तो, तो वहीं पे जो visa एप्लीकेशन सेंटर पे एक कैफ़े है, ठीक है, उनके पास गया मैंने, उनको बोला कि ऐसा ऐसा इशू है, एडिट करना है थोड़ा सा, तो उन्होंने बोला ठीक है हो जाएगा, ठीक है, but they charge me one thousand rupees, एक हज़ार रुपये लिया सिर्फ नाम चेंज करने के लिए, ठीक है। तो ये मेरे साथ एक बहुत इशू हो गया, क्योंकि ये हुआ इसलिए क्योंकि मैं ना एज़ पर पासपोर्ट मैंने अपना फॉर्म फिल किया था जब D S one sixty fill कर रहा था तब, और मैंने सेल्फ़ किया था, किसी की हेल्प नहीं लिया था, किसी की एजेंसी की हेल्प से नहीं D S one sixty form fill नहीं किया था, ठीक है। उसके अलावा लॉकर फैसिलिटी यहाँ पे है, कहाँ पे है कि अगर जाओगे तो लॉकर फैसिलिटी बेसिकली दो सौ रुपये लेगा आपका फ़ोन बैग रखने का, अब बैग में अपना फ़ोन रखो, कुछ भी रखो वट एवर, ठीक है। बट यहाँ पे आप बैग और फ़ोन दोनों अलाउ है, ले जा सकते हो अंदर ऑफिस में ऑल्सो, जब आपका बायोमेट्रिक होगा तब की बात कर रहा हूँ मैं। बट उसमें कोई हेडफोन नहीं होना चाहिए, ब्लूटूथ से रिलेटेड कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए, लैपटॉप नहीं होना चाहिए। आपका बैग हो सकता है और डॉक्यूमेंट हो सकता है उसमें, और फ़ोन ले जा सकते हो स्विच ऑफ करके, और सिक्योरिटी वहाँ पे अनाउंस कर देता है ये चीज़ के लिए। बट uh, कुछ मेजर बैग है, लगेज है, कुछ भी है, तो वहाँ पे है, लॉकर सिस्टम है जो कि 200 से 500 रुपये के बीच चार्ज करता है। तो उसके अलावा कुछ नहीं मांगा उन्होंने, ना सी डी सी मांगा, ना प्रीवियस पासपोर्ट मांगा, ना प्रीवियस कोई visa देखा, कुछ नहीं, नथिंग एल्स, ना कंपनी का कुछ लेटर देखा, ठीक है, एनीथिंग कुछ भी relate apart from this three document कुछ नहीं देखा उन्होंने। सो आफ्टर बायोमेट्रिक बताने से पहले आपके साथ ये शेयर करता हूँ कि मेरा फर्स्ट टाइम जो रिजेक्शन हुआ था, what was the main reason. तो उस टाइम क्या था कि जब मैं इंटरव्यू देने गया था, मुंबई गया था मैं काउंसलर इंटरव्यू के लिए, बट बायोमेट्रिक मेरा दिल्ली में हुआ था। तो जब मुंबई गया मैं ऑल द डॉक्यूमेंट सारा ले गया था, letter of employment, bonafide letter, C D C, passport, old new, जो भी डॉक्यूमेंट होता है रिलेटेड एवरीथिंग ले गया था। तो वहाँ गया, काउंसलर ने पूछा मेरे से दो क्वेश्चन पहले किया, have you been ever in United State? मैंने उसको स्ट्रेट बोला यस। उसने बोला what was the main reason to be in United State? मैंने बोला I was working in the previous company का नाम लिया, Norwegian cruise line, I was working with that. या उसके बाद मेरे से बोला कि okay show me your joining letter. अच्छा ऐसे उसने ज्वाइनिंग लेटर बोला, आए, मेरे पास ज्वाइनिंग लेटर था ही नहीं, मेरे पास था letter of employment, bonafide letter और जो भी डॉक्यूमेंट होता है, बट ज्वाइनिंग लेटर नहीं था। तो मैंने उससे स्ट्रेट अवे बोला कि actually I do have but it's in the mail, I don't have soft copy, but actually मेरे पास था नहीं ये डॉक्यूमेंट। बट फिर उसने क्या किया, मेरे को पासपोर्ट और सारे डॉक्यूमेंट वापस कर दिया एंड थैंक यू बोल दिया उसने, <laughs> ठीक है। मैं, मुझे वो लगा रिजेक्ट हो गया, बट साथ में उसने एक टू टू वन जी का पेज दे दिया कि उसमें लिखा हुआ था कि टिक मार, उसमें टिक मार किया हुआ था ज्वाइनिंग लेटर मिसिंग में। मैंने कंपनी को मेल कर दिया था between that I need my joining letter वगैरह वगैरह। कंपनी ने फिर मुझे बोनाफाइड लेटर भेज दिया और लेटर ऑफ एम्प्लॉयमेंट। मैंने सेम चीज़ को कंपनी के पास जो नेक्स्ट मेरा डेट था, अपॉइंटमेंट डेट, वहाँ पे जाके सबमिट करा दिया। फिर आफ्टर वन वीक मेरे पास वो सारे डॉक्यूमेंट वापस आ गया अगेन अनदर टू टू वन जी उस पेपर के साथ। उसमें लिखा हुआ था, इस, इस बार लिखा हुआ था कि इंडियन ज्वाइनिंग लेटर। अब मैंने सेम चीज़ कंपनी को मेल किया कि I need Indian joining letter. Indian joining letter के लिए आपका जो होना चाहिए contact Indian hiring partner agency के पास होना चाहिए, वही आपको प्रोवाइड करेगा। तो कंपनी ने मुझे कम लोकल हायरिंग पार्टनर होता है उसका डिटेल दिया, I need to contact that. मैंने उसको कॉन्टैक्ट किया, तब तक मेरा डेट आ चुका था ये सबमिट करने। मैं मुंबई गया ये सारे डॉक्यूमेंट लेके, तो मैंने यही सारे डॉक्यूमेंट दिया। उसके बाद उन्होंने मुझे रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने बोला कि सॉरी था, sorry you did not present related document, और उसने एक पेपर दे दिया मुझे रिजेक्शन का। उसमें साथ में ये भी लिखा हुआ था रीज़न का क्या क्या रीज़न होता है रिजेक्शन का। उसके साथ में नीचे ये लिखा होता है कि you can apply, you can re apply any time. मैं वहाँ से घर आया, नेक्स्ट डे मैंने फिर से री अप्लाई कर दिया नेक्स्ट अपॉइंटमेंट के लिए, और बट कंपनी से मैंने कॉन्टैक्ट में बात कर लिया था ज्वाइनिंग लेटर का। तो उन्होंने बोला कि for your three to four days interview, visa interview, you will get your joining letter, Indian joining letter. इस बार मैं वही ज्वाइनिंग लेटर के साथ गया वहाँ पे, और जो बाकी डॉक्यूमेंट होता है सब कुछ। इस बार काउंसलर ने कुछ नहीं पूछा, जस्ट मेरे डॉक्यूमेंट मांगे और उसने पूछा एक क्वेश्चन कि have you been in United State. मैं बोला yes, I was working previously with Norwegian cruise line.
ठीक है। उसने पूछा कब से कब तक थे, मैंने ड्यूरेशन बताया कि इस टाइम से इस टाइम पीरियड तक था। उसने कुछ चेक किया मेरे प्रोफाइल में, तो उसने कुछ पूछा have you been ever in any issue on your immigration. मैंने उसके साथ शेयर किया कि क्या हुआ क्या नहीं। उसके बाद उसने बोला कि maybe I need some more information about your profile. Passport रख लिया और उसने सारे डॉक्यूमेंट वापस कर दिया, बट उसने ये नहीं बोला मुझे कि your visa is approved और on hold. After a week मेरे पास एक कोरियर आता है और उसमें मैं कोरियर रिसीव करता हूँ। सिक्स फिफ्टी रुपीज़ दे के ब्लू डार्ट ब्लू डार्ट से आता है और सिक्स फिफ्टी रुपीज़ दे के मैं रिसीव करता हूँ और जब उसको खोलता हूँ तो उसमें visa लगा होता है, ठीक है। तो ये मेरा पूरा स्टोरी है visa rejection से लेके अप्रूव होने तक क्या मैंने मिस्टेक किया। अगर आप लोग visa के लिए अप्लाई करते हो तो दो चीज़ का ध्यान रखना हमेशा। जब भी आप D S one sixty form fill करोगे, फिल प्रॉपरली, टाइम ले लो, अच्छे से फिल करो अगर सेल्फ फिल करते हो तो। अगर कोई एजेंसी फिल करता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा जब भी आप काउंटर क्वेश्चन का आंसर दो तो आपको बहुत ध्यान से देना पड़ेगा। उस टाइम एक रॉन्ग में लाइक आंसर और थोड़ा सा up and down answer and they gonna जज you like this, और उसी टाइम या तो होल्ड कर देगा या रिजेक्ट कर देगा। तो क्वेश्चन टू क्वेश्चन आप आंसर करो। अगर पूछता है फ्यू क्वेश्चन आपको हमेशा नो बोलना है उसमें, जैसे कि do you know anyone in the United State, आपको हमेशा बोलना है no I don't know anyone, चाहे आप जानते हो तब भी या नहीं जानते हो तब भी, ठीक है। उसके अलावा आप पूछेगा ठीक है क्यों जाना चाहते हो आप cruise line पे, तो बहुत सारे लोग जो आंसर दे देते हैं इमोशनली में देते हैं कि मेरा फ्रेंड वहाँ उस कंपनी में काम करता है, या मैंने किसी दोस्त से सुना था, या मेरी मदर फोर्स कर रही है, या फिर फैमिली वाले फोर्स कर रहे हैं जाओ काम करो कुछ पे। ये सब गलत आंसर है। जैसे ये सब आंसर दोगे ना आपको रिजेक्ट हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा। इनमें बोलो कि देखो उनको ही पता होता है if you are leaving India for a job purpose going to work on a sea, why, just because of the money. तो उनको बोलो कि yes I want to join a cruise ship job just because financial and personal support और हेल्प के लिए बोल सकते हो, और बोल सकते हो कि पर्सनल एंड फाइनेंशियल डेवलपमेंट के लिए जा सक जा रहे हो, ठीक है, अपनी, ठीक है। और कुछ उसको घुमा फिरा के आंसर देने की जरूरत नहीं, स्ट्रेट अवे जो पूछ रहा है वैसे ही दो। उसको बोल सकते हो कि yes I am getting this much of salary here, वहाँ वहाँ पे I will get much better than this salary so that I can support my family well. ये सब कुछ आंसर दे सकते हो, बट आपको घुमा फिरा के नहीं देना आंसर, नहीं तो आपको होल्ड कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो I hope आप लोगों के वीडियो थोड़ा हेल्पफुल होगा। चलो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप तक मेरे वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर देना, ताकि जब भी मैं क्रूज और cruise job से रिलेटेड वीडियो बनाऊँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Bye, see you in the next video.